हेलो एवरीवन, देखिए आज हम करते हैं हमारा जो Atoms and Molecules का लेसन है, लेसन नंबर थ्री, नाइन्थ साइंस, अणु और परमाणु। इसके आज हम करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन रहेंगे बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये हमारे आंसर। किसी भी तरह की क्विज हो, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो, आपके जो है टी-, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट हो, चाहे आपका हरियाणा का हो, चाहे पंजाब का हो, चाहे सेंटर वाला हो जिसको हम CTET बोलते हैं, या हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एग्ज़ाम होते हैं, या किसी भी जॉब का एग्ज़ाम होता है आपका, या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठते हैं, चाहे आपका वो एच सी एस हो, चाहे आई ए एस हो, चाहे कोई बोर्ड का एग्ज़ाम हो, तो सभी एग्ज़ाम के लिए बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये। और ख़ासकर क्योंकि ये हमारे N C E R T based question है, और जितने भी एग्ज़ाम होते हैं हमारे, चाहे सेंट्रल लेवल के हों चाहे स्टेट लेवल के हों, तो उसमें ये क्वेश्चन मोस्टली पूछे जाते हैं। तो बने रहिए आप हमारे साथ। आज का जो आपका टेस्ट रहेगा कुछ इस तरह से रहेगा, एक बार नोट कर लीजिए। आप अपना कॉपी पेन निकालिए, हम क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे और उसमें चार ऑप्शन होंगे ए बी सी डी, उसमें से एक आंसर सही होगा, उसको आपने अपनी कॉपी पे नोट करना है। फिर उसका साथ साथ हम आंसर देते जाएंगे और आपने चेक करना है कि दिया गया आंसर सही है अथवा गलत है। अगर सही है तो आप एक नंबर दीजिए और गलत है तो आप जीरो नंबर दीजिए। इस तरह से आप अपना टेस्ट भी देंगे और साथ साथ आपकी तैयारी भी हो जाएगी। फिर इसके बाद जो है अपना टेस्ट अपने दोस्तों और अपने अध्यापक के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं हमारा आज का topic multiple choice question, lesson number three, और बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I am Rajendra Kumar और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Physics.edu.rajender। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल आसान। महर्षि कणाद ने तो जो कनाड थे जो, उन्होंने एक अविभाज्य सूक्ष्म कण को क्या नाम दिया था? ऑप्शन ए अणु, बी परमाणु, सी ए और बी दोनों, डी पे तत्व। तो आप अपना आंसर लिखिए, ए बी सी डी जो भी आपका सही है आंसर लिखिए, और हम तब तक आप वीडियो पॉज कर दीजिएगा, फिर हम आपको आंसर भी देते जाएंगे साथ साथ। तो पहले का जो आंसर रहेगा हमारे पास सी, ए और बी दोनों। तो जो महर्षि कणाद थे उन्होंने अविभाज्य सूक्ष्म कण को नाम दिया था अणु और परमाणु, दोनों नाम दिए थे। परमाणु सबसे छोटा कण होता है हमारा, इकाई होती है, और परमाणुओं से मिलकर क्या बनते हैं अणु। अणु और परमाणु का नाम दिया था जो सबसे छोटे कण थे।
क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा, किन दो वैज्ञानिकों ने रासायनिक संयोजन के दो महत्वपूर्ण नियमों को स्थापित किया था? तो option A Antoine L Lavoisier, Joseph L Proust, B पे डेमोक्रेटिक ल्यूसिप्स और सी पे जॉन डाल्टन डार्विन और डी पे रॉबर्ट हुक और रॉबर्ट ब्राउन। तो क्वेश्चन नंबर जो टू है हमारा उसका आंसर रहेगा, आप नोट कर लीजिए, हमारे लिए जो आंसर होगा आपके लिए वो होगा ए, आंतवा एल लवाइजिए और जोसेफ एल प्राउस्ट थे जिन्होंने ये संबंध स्थापित किया था। क्वेश्चन नंबर थ्री, यौगिक जल जिसका जो सूत्र होता है हमारे पास एच टू ओ फार्मूला होता है, लिखते हैं हम इसको एच टू ओ ऐसे हैं, पैरों में दो लिखते हैं और ऐसे लिखते हैं एच टू ओ। तो जो एच टू ओ का फार्मूला है हमारे पास वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के द्रव्यमानों का अनुपात होता है उसमें, तो इसमें जो आपका आंसर सही रहेगा वो क्या रहेगा, एक अनुपात आठ, एक अनुपात सोलह, दो अनुपात एक या एक अनुपात दो। तो जो थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास उसका सही आंसर क्या है नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वैसे भी, एक अनुपात आठ होता है इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत किन नियमों पर आधारित था? भौत ए भौतिक संयोजन का नियम, बी रासायनिक संयोजन, सी पे बी और डी दोनों और डी पे जैविक संयोजन। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो हमारे पास आंसर रहेगा बी, डाल्टन का जो परमाणु सिद्धांत था वो था रासायनिक संयोजन नियम पर आधारित। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्न में से डाल्टन के सिद्धांत की विवेचना कौन सी थी? ए परमाणु का द्रव्यमान एवं रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं, बी यौगिक में परमाणु की सापेक्ष संख्या निश्चित होती है और सी परमाणु न तो सृजित होते हैं और न ही विनाश होता है, डी उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो हमारे पास आंसर रहेगा डी उपरोक्त सभी, मतलब न तो परमाणु को सृजित किया जा सकता है न ही विनाश किया जा सकता है। यौगिक में परमाणु की सापेक्ष संख्या हमेशा निश्चित रहती है और परमाणु का द्रव्यमान और रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सभी द्रव्यों की रचनात्मक इकाई किसे कहते हैं? नंबर एक अणु, बी पे परमाणु, सी पे यौगिक और डी पे तत्व। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो हमारे पास आंसर रहेगा बी, सबसे छोटी इकाई हमारी क्या होती है? परमाणु होती है। और परमाणु के भी आगे हम तीन पार्ट बनाते हैं, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। क्वेश्चन नंबर सेवन, परमाणु त्रिज्या को किसमें मापा जाता है? ए नैनोमीटर में, बी सेंटीमीटर में, सी डेकामीटर में, डी पैरामीटर में या पिकोमीटर, जो भी आपका आंसर है, हमें आंसर के हिसाब से देखना है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो आंसर है, सबसे छोटी इकाई हमारी यहाँ पर नैनोमीटर होती है, तो इसलिए परमाणु की त्रिज्या को नैनोमीटर में मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, एक मीटर में कितने नैनोमीटर
क्या है? एक मीटर में कितने नैनोमीटर होते हैं? तो एक मीटर में दस की शक्ति माइनस नौ, यहाँ पे दस की शक्ति माइनस आठ, दस की शक्ति माइनस छः और दस की शक्ति माइनस तीन। तो एक नैनोमीटर में यदि हम कहना चाहें, यानी कि एक मीटर में दस की शक्ति माइनस नौ नैनोमीटर होते हैं, याद रख लीजिए दस की शक्ति माइनस नौ नैनोमीटर होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस वैज्ञानिक ने तत्वों के प्रतीक दिए जो तत्वों के नाम के एक या दो अक्षरों को प्रदर्शित करते हैं? तो ए पे डाल्टन, बी पे बर्जिलियस और सी पे एडिसन और डी पे ल्यूसिप्स। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो हमारे पास आंसर रहेगा वो है B Berzelius. Question number ten, कौन सी अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक संस्था है जो तत्वों के नामों, प्रतीकों और मात्रकों को स्वीकृति देती है? तो क्वेश्चन नंबर टेन में हमारे पास फर्स्ट में I U P A C, B में आई you C N और सी में आई यू बी एस और फिर हमारे पास डी में आई you C W. तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो हमारे पास आंसर है वो रहेगा A, I U P A C, International Union of Pure and Applied Chemistry, full form होती है इसकी। क्वेश्चन नंबर इलेवन, I U P A C का पूर्ण रूप क्या है? International Union of Permanent Applied Chemical, B International Union of Pure and Applied Chemistry, International Union of Pure and Applied Chemical, International Union of Permanent Applied Chemistry. तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है, इलेवन का जो आंसर रहेगा वो रहेगा B, International Union of Pure and Applied Chemistry, I U P A C हमारे पास इसका आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, तत्वों के प्रतीक को कैसे लिखा जाता है? पहला अक्षर बड़े में, दूसरा अक्षर छोटे में, पहला अक्षर छोटे में, दूसरा अक्षर बड़े में, दोनों अक्षर बड़े में या दोनों अक्षर छोटे में। तो जो तत्वों के प्रतीक हैं उसके लिए क्वेश्चन नंबर बारह का जो हमारे पास ऑप्शन रहेगा, ये पहला अक्षर बड़े में, दूसरा छोटे में। जैसे हीलियम है, हीलियम में पहला अक्षर बड़ा और दूसरा छोटा एच, तो इस तरह से तत्वों के प्रतीक लिखे जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्न में से एल्यूमिनियम का सही प्रतीक क्या है? तो ए एल, फिर ए एल या ए, इस तरह से। तो जैसे कि मैंने अभी देखा उसमें क्या था, पहला अक्षर बड़ा होता है यानी कि ए और दूसरा छोटा होगा, तो वो क्या बनेगा, एल्यूमिनियम ए एल। तो इसका मतलब हमारे पास आंसर क्या हुआ, first A L. Question number fourteen, cobalt का कौन सा प्रतीक है? तो सिंपल वही सी ओ, पहला अक्षर कैपिटल दूसरा स्मॉल, तो कोबाल्ट का आंसर आएगा हमारे पास बी। पंद्रहवां क्वेश्चन, किस रूप में कार्बन बारह समस्थानिक के एक परमाणु द्रव्यमान के एक बटे बारहवें भाग को लेते हैं? मानक परमाणु द्रव्यमान इकाई, मानक अणु द्रव्यमान इकाई, यौगिक द्रव्यमान इकाई और बी और सी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो आंसर रहेगा वो रहेगा ए, मानक परमाणु द्रव्यमान इकाई, जिसको हम यू से भी लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किस रूप में कार्बन बारह समस्थानिक एक परमाणु द्रव्यमान के एक बटे बारहवें भाग को लेते हैं? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो आंसर रहेगा हमारे पास तो सेम रहेगा हमारे पास ए, मानक परमाणु द्रव्यमान इकाई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से नाइट्रोजन का परमाणु द्रव्यमान कौन सा है? तो आप जो है पहले तीस जो तत्व होते हैं उनका परमाणु द्रव्यमान याद कर लीजिए, जब भी आता है तो पहले तीस से ही आता है। तो इसमें से जो हमारे पास आंसर दिया गया है सोलह, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर और फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो आंसर रहेगा वो रहेगा डी, परमाणु का नाइट्रोजन जो द्रव्यमान है, परमाणु द्रव्यमान क्या रहेगा, फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर एटीन, परमाणु द्रव्यमान की इकाई क्या है? शॉर्ट में लिखते हैं एम ए यू या सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का जो आंसर रहेगा हमारे पास, परमाणु द्रव्यमान की इकाई हमारे पास क्या रहेगी, परमाणु द्रव्यमान की इकाई क्या रहेगी? क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारे पास ये, परमाणु द्रव्यमान की इकाई क्या है? तो इसका हमारे पास जो आंसर रहेगा वो रहेगा यू. शॉर्टकट में हम इसको ए एम यू लिखते हैं, A M U. Question number nineteen, अणु की संरचना में प्रयुक्त होने वाले परमाणुओं की संख्या को क्या कहते हैं? अणु परमाणुकता, परमाणु की परमाणुकता, ए और बी दोनों, यौगिक की परमाणुकता। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो हमारे पास आंसर रहेगा वो रहेगा बी, परमाणु की परमाणुकता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस प्रकार के परमाणु जुड़कर यौगिक के अणु निर्मित करते हैं? एक ही तरह के, भिन्न भिन्न प्रकार के, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का हमारे पास आंसर रहेगा सी, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, जल के अणु में प्रयुक्त परमाणु की संख्या का अनुपात क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, एक अनुपात दो, दो अनुपात एक, एक अनुपात एक और तीन अनुपात एक। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर रहेगा हमारे पास
बी, दो अनुपात एक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, परमाणुओं के ऐसे समूह को क्या कहेंगे जिस पर नेट आवेश विद्यमान होता है? आयन, धातु, अधातु या उपधातु? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर है हमारे पास ए, उसको बोलते हैं हम आयन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, आयन पर कौन कौन से आवेश होते हैं? ऋण आवेश, धन आवेश, ए और बी दोनों, या अनावेश, कोई आवेश नहीं होता। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर है हमारे पास सी, एक और दो, यानी कि ऋण आवेश भी होता है और उस पर धन आवेश दोनों ही होते हैं। तो आंसर हमारे पास क्या रहेगा? सी रहेगा ऑप्शन, यानी कि धन आवेश भी होता है और ऋण आवेश भी दोनों होते हैं। ऋण आवेशित आयन को क्या कहते हैं? ऋण आवेशित आयन नाम से देखिए, ऋण आयन, धन आयन, तटस्थ आयन, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का आंसर रहेगा हमारे पास ऋण आयन बोलते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, धन आवेशित आयन को क्या बोलते हैं? ऋण आयन, धन आयन, तटस्थ आयन, इनमें से कोई नहीं। तो धन आवेशित यानी कि धन आयन, धन आवेशित का मतलब धन ion. Question number twenty six, sodium chloride के आयन बताइए। तो सोडियम क्लोराइड NaCl plus और minus, NaCl plus plus, NaCl minus plus और NaCl दोनों पे माइनस। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का जो आंसर रहेगा हमारे पास वो रहेगा बी, एन ए आंसर रहेगा इसका हमारे पास ए, NaCl, एक पे प्लस होगा और एक पे नेगेटिव होता है, NaCl ये रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर हमारे पास A, NaCl। Question number twenty seven, किसी यौगिक का रासायनिक सूत्र किसका प्रतीकात्मक निरूपण होता है? रंग का, संघटक का, आकार का, भार का। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का हमारे पास आंसर रहेगा बी, संघटक का। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किसी तत्व की संयोजन शक्ति उस तत्व की क्या कहलाती है? परमाणुकता, संयोजकता, ए और बी दोनों, आवधिकता। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का आंसर रहेगा हमारे पास बी, संयोजकता कहलाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, रासायनिक सूत्र लिखते समय कौन कौन से नियमों का पालन करना चाहिए? आवेश संतुलित होने चाहिए, धातु को बाईं ओर, आयन को कोष्ठ में लिखना चाहिए, बहुपरमाणुक आयनों के आयन को कोष्ठ में लिखना चाहिए, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस का हमारे पास आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, इन सभी नियमों का हमें पालन करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दो भिन्न भिन्न तत्वों से निर्मित सरलतम यौगिकों को क्या कहते हैं? ए तृतीय यौगिक, चतुर्थ यौगिक, द्विअंगी यौगिक, प्रथम यौगिक। तो चारों में से हमारे पास आंसर रहेगा सी, द्विअंगी यौगिक। इसके बाद question number thirty one, hydrogen sulphide का सूत्र क्या है? H S, H, H S two, H two S, H three S. तो हमारे पास जो इसका आंसर सही रहेगा सी, उसका फार्मूला था हमारे पास H two S, hydrogen sulphide जिसको बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, रासायनिक सूत्र को कैसे ज्ञात करते हैं? तत्वों का प्रतीक लिखना, तत्वों का आवेश लिखना, आवेशों को आड़ा तिरछा करना, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का हमारे पास आंसर रहेगा डी, उपरोक्त सभी।
Question number thirty three, calcium oxide का सूत्र बताएं। C A O, C A two O, C A two O three, C A three O T. तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो हमारे पास आंसर रहेगा डी, यानी कि सी ए थ्री लिखेंगे हम इसको ऐसे, सी ए थ्री और ओ टू, इस तरह से होता है कैल्शियम ऑक्साइड का फार्मूला। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, आणविक द्रव्यमान किसे कहते हैं? संघटक परमाणु के द्रव्यमानों का योग, संघटक अणु के द्रव्यमानों का योग, ए और बी दोनों यौगिकों के संघटक। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का हमारे पास आंसर रहेगा ए, संघटक परमाणु के द्रव्यमानों का योग। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सापेक्ष द्रव्यमान को किस इकाई द्वारा व्यक्त किया जाता है? परमाणु द्रव्यमान इकाई M, B gram, C metre, D centimetre. सापेक्ष द्रव्यमान को किस इकाई द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो थर्टी फाइव का होता है हमारे पास परमाणु द्रव्यमान इकाई यानी कि एम, और कई बार इसको हम यू से भी लिखते हैं, नोट कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जल का सापेक्ष आणविक द्रव्यमान क्या होता है? तो आंसर अठारह मीटर, सत्रह मीटर, बारह मीटर, चौदह मीटर। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का जो हमारे पास आंसर रहेगा वो रहेगा ए, अठारह metre. Next question, question number thirty seven. Question number thirty seven का सूत्र इकाई द्रव्यमान किसे कहते हैं? संघटक परमाणु के परमाणु द्रव्यमान का योग, संघटक परमाणुओं के आणविक द्रव्यमान का योग, मोल संकल्पना और सी और बी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का जो आंसर रहेगा हमारे पास ए, संघटक परमाणुओं के अणु द्रव्यमान का योग। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, एक मोल में कणों की संख्या कितनी होती है? छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की शक्ति तेईस, छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की शक्ति बीस, छः दशमलव दो गुणा दस की शक्ति इक्कीस, छः दशमलव एक गुणा दस की शक्ति बाईस। तो थर्टी एट का हमारे पास आंसर रहेगा ए, छः दशमलव जीरो दो दो गुणा दस की शक्ति तेईस। Next question, question number thirty nine, किस वैज्ञानिक ने और कब मोल शब्द प्रस्तावित किया था? तो विल्हेलम ओसवाल्ड सन अठारह सौ छियानवे, विल्हेलम हुक सन अठारह सौ नब्बे, लवाजिए सन अठारह सौ पंचानवे और रॉबर्ट हुक सन अठारह सौ छियानवे। तो क्वेश्चन नंबर उनतालीस का जो हमारे पास आंसर रहेगा ए, सन अठारह सौ छियानवे में डब्ल्यू ओ सन ने इसको लिया था। मोलों की संख्या को कैसे ज्ञात करते हैं? दिया गया द्रव्यमान बटे में मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान बटे में दिया गया द्रव्यमान, दिए गए कणों की संख्या बटे एवोगैड्रो संख्या, ए और सी दोनों। तो क्वेश्चन नंबर चालीस का जो आंसर रहेगा डी, ए और सी दोनों, मतलब ये आंसर भी सही है और ये भी सही है।
क्वेश्चन नंबर 41, परमाणु की संख्या ज्ञात करने का सूत्र। दिया गया द्रव्यमान बटे में मोलर द्रव्यमान गुणा में एवोगाड्रो संख्या, मोलर द्रव्यमान बटे में दिया गया द्रव्यमान, दिया गया द्रव्यमान बटे में मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान बटे में एवोगाड्रो संख्या। तो इकतालीस का हमारे पास रहेगा आंसर ए, दिया गया द्रव्यमान बटे में मोलर संख्या गुणा में एवोगाड्रो संख्या। तो आंसर क्या रहेगा हमारे पास? ए। क्वेश्चन नंबर 42, दो या दो से अधिक समान अथवा भिन्न प्रकार के परमाणु से मिलकर क्या बनता है? परमाणु, अणु, उपरोक्त सभी, इनमें से कोई नहीं। तो बयालीस का हमारे पास आंसर रहेगा बी, अणु। इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किसने किया था? Chadwick, Rutherford, Thomson, Fabry. तो इलेक्ट्रॉन का आविष्कार जो किया था वो किया था ऑप्शन में हमारे पास सी, थॉम्सन ने किया था। क्वेश्चन नंबर 44, न्यूट्रॉन का आविष्कार रदरफोर्ड, चैडविक, थॉम्सन, प्लम किसने किया था न्यूट्रॉन का आविष्कार? तो क्वेश्चन नंबर 44 का हमारे पास आंसर है बी, चैडविक ने किया था। क्वेश्चन नंबर 45, प्रोटॉन का आविष्कार किसने किया? रदरफोर्ड, चैडविक, थॉम्सन, प्रोबेल। तो प्रोटॉन का आविष्कार किया था हमारे पास रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड ने। क्वेश्चन नंबर 46, इलेक्ट्रॉन में किस प्रकार के आवेशित कण पाए जाते हैं? इलेक्ट्रॉन धन आवेशित, ऋण आवेशित, धन और ऋण दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। छियालीस का जो हमारे पास आंसर रहेगा वो रहेगा बी, ऋण आवेशित। प्रोटॉन यानी कि किस प्रकार की किरणों को आवेशित करता है? धन आवेशित, ऋण आवेशित, उपरोक्त सभी, उपरोक्त दोनों सही हैं। तो सैंतालीस का आंसर रहेगा हमारे पास धन आवेशित। परमाणु के नाभिक में पाए जाते हैं इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो परमाणु के नाभिक में हमारे पास होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन जो है परमाणु से नाभिक से बाहर होते हैं, उसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। परमाणु के नाभिक के चारों ओर कौन से कौन कौन चक्कर लगाते हैं? तो वो होते हैं हमारे पास प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो आंसर रहेगा हमारे पास सी। क्वेश्चन नंबर 50, परमाणु का प्लम पुडिंग मॉडल किसने दिया था? डॉल्टन ने, थॉम्सन ने, रदरफोर्ड ने, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 50 का हमारे पास आंसर रहेगा बी, थॉम्सन ने दिया था। आंसर क्या रहेगा? थॉम्सन। दो या दो से अधिक समान परमाणु जुड़कर क्या बनाते हैं? अणु, लवण, यौगिक या तत्व। तो हमारे पास 51 का जो आंसर रहेगा वो रहेगा ए, क्या बनाते हैं? अणु बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर 52, परमाणु के नाभिक के अवयव हैं इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, प्रोटॉन और neutron, electron neutron, electron proton neutron, तीनों। तो 52 का हमारे पास आंसर रहेगा ए, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन।
वैज्ञानिक जिसने परमाणु का सिद्धांत दिया, किसकी खोज है? रदरफोर्ड की, Madame Curie, John Dalton, Einstein. तो तिरपन का जो आंसर रहेगा हमारे पास सी, जॉन डाल्टन। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? चैडविक ने, रदरफोर्ड ने, बोहर ने, न्यूटन ने। तो 54 का आंसर रहेगा ए, चैडविक ने की थी। परमाणु होते हैं धनात्मक, ऋणात्मक, द्विधनात्मक और उदासीन। तो पचपन का आंसर रहेगा डी, परमाणु जो है उदासीन होता है हमेशा। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? Thomson, Niels Bohr, Rutherford, Faraday. तो छप्पन का जो आंसर रहेगा थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। किस तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं? परमाणु द्रव्यमान पर, द्रव्यमान संख्या पर, परमाणु क्रमांक पर, परमाणु भार पर। तो 57 का जो आंसर रहेगा वो रहेगा सी, परमाणु क्रमांक पर। ओजोन में ऑक्सीजन की परमाणुकता होती है एक, दो, तीन, चार। तो ओजोन में तीन अणु होते हैं, तो इसलिए अट्ठावन का जो हमारे पास आंसर रहेगा वो रहेगा सी, क्योंकि उसका फार्मूला हमारे पास क्या होता है ओ थ्री, तो तीन परमाणु होते हैं। परमाणु की संरचना का प्लम पुडिंग मॉडल किसने दिया था? नील बोर्स, थॉम्सन, रदरफोर्ड, इनमें से कोई नहीं। तो 59 का बी अभी हमने किया था, थॉम्सन ने दिया था। एक तत्व के समस्थानिक में होते हैं समान भौतिक गुण, भिन्न रासायनिक गुण, न्यूट्रॉनों की अलग संख्या, भिन्न परमाणु संख्या। तो 60 का जो हमारे पास रहेगा समान भौतिक गुण ए। 61 अधातु है गंधक, सिल्वर, आयरन, गोल्ड। तो इसमें से जो अधातु है हमारी गंधक है, बाकी ये तीनों क्या है धातुएं हैं, यानी कि आंसर क्या रहेगा ए। वायु है एक यौगिक मिश्रण तत्व अधातु। तो 62 का जो आंसर रहेगा हमारे पास बी, वायु एक मिश्रण है बहुत सारी गैसों का। निम्नलिखित में से यौगिक है सीमेंट, टूथपेस्ट, शक्कर, कोल्ड ड्रिंक्स। यौगिक होते हैं जिसमें निश्चित अनुपात होता है। तो क्वेश्चन नंबर तिरसठ का रहेगा हमारे पास सी, जिसका विशेष फार्मूला होता है। तो शक्कर का एक विशेष फार्मूला होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, तो इसलिए ये आंसर इसका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, किसी तत्व के परमाणु द्रव्यमान के लिए कौन से कण जिम्मेदार होते हैं? Electron, proton, proton neutron, electron neutron, केवल न्यूट्रॉन। तो चौंसठ का जो आंसर रहेगा हमारे पास रहेगा बी, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। किसी तत्व के उदासीन परमाणु में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या क्या दर्शाती है? परमाणु क्रमांक, परमाणु द्रव्यमान, मोल संख्या, इनमें से कोई नहीं। तो वो दर्शाती है हमारे पास परमाणु क्रमांक दर्शाती है।
परमाणु, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन की संख्या परमाणु क्रमांक दर्शाती है। अगर किसी तत्व के परमाणु के प्रतीक पर ऋण चिन्ह है तो यह क्या दर्शाएगा? इलेक्ट्रॉन की अधिकता, प्रोटॉन की अधिकता, इलेक्ट्रॉन की कमी, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर रहेगा हमारे पास इलेक्ट्रॉन की अधिकता दर्शाता है ऋण का चिन्ह। इलेक्ट्रॉन पर क्या आवेश होता है? एक पॉइंट छः गुणा दस की शक्ति माइनस उन्नीस, एक पॉइंट छः गुणा दस की शक्ति माइनस उन्नीस, एक पॉइंट छः गुणा में दस की शक्ति उन्नीस, और ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इन चारों में से आंसर हमारे पास क्या सही रहेगा? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन का रहेगा ए, एक पॉइंट छः गुणा दस की शक्ति तो माइनस एक पॉइंट छः गुणा दस की शक्ति माइनस उन्नीस। प्रोटॉन पर प्लस हो जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे आप। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होगा? नौ पॉइंट एक गुणा दस की शक्ति माइनस इकतीस, माइनस नौ पॉइंट एक गुणा दस की शक्ति माइनस इकतीस और नौ पॉइंट एक गुणा दस की शक्ति माइनस अट्ठाईस ग्राम। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट का रहेगा हमारे पास आंसर सी। सिक्सटी नाइन किस तत्व, किसी तत्व का वह छोटे से छोटा कण जो रासायनिक परिवर्तन में भाग लेता है परंतु जिसका स्वतंत्र अस्तित्व संभव नहीं है, अणु, परमाणु, धन, किरण उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सिक्सटी नाइन का हमारे पास आंसर रहेगा बी। तो ये था हमारे पास आज का आपके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो आशा है कि आपने जो है पूरे के पूरे क्वेश्चनों को ध्यान से देखा होगा और सुना होगा। तो इसकी आंसर की हमारे पास ये दी गई है, आप दोबारा से आंसर आप मिला सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के लिए जल्दी हाजिर होंगे, तब तक हम लेते हैं आपसे इजाज़त। जय हिंद।